पार्वती ने शिव को मौत के मुंह से बाहर खींच लाया। आप सही सुन रहे हैं, एक पत्नी ने अपनी अपने पति को बचाने के लिए मौत की बाजी लगा दी। और आपको ये भी बता दें कि अब उसका पति बिल्कुल ठीक है। इस पत्नी का नाम पार्वती है और पार्वती ने अपने पति शिव को बचाने के लिए अपना लीवर डोनेट किया। और डॉक्टर्स का ये कहना है कि ये ऑपरेशन बहुत रिस्की था क्योंकि इनका ब्लड ग्रुप भी मैच नहीं कर रहा था। ब्लड ग्रुप मैच ना होने के बावजूद भी पार्वती ने डॉक्टर्स को कहा कि मैं अपने हस्बैंड को लीवर डोनेट करना चाहती हूँ। पहले डॉक्टर्स नहीं माने, लेकिन पत्नी की इच्छा थी और डॉक्टर्स जो है वो मान गए। महाशिवरात्रि के पर्व चल रहे हैं, इस पर आप देखिए कि सच्चा प्यार क्या होता है। जहां पर हम भारत की बात करते हैं, भगवान शिव और पार्वती का मिलन भी एक ऐसा था और एक ऐसा ही केस बिहार से निकलकर सामने आया है, जहां पर पत्नी का नाम है पार्वती और उसने अपने पति को बचाने के लिए अपना लीवर डोनेट किया। तो सबसे पहले आपको बता दें कि ये सर्जरी जो है वो 12 घंटे तक चली, जहां पर इनके ब्लड ग्रुप्स भी मैच नहीं कर रहे थे, लेकिन सिर्फ पार्वती की इच्छा थी कि वही अपने हस्बैंड को लीवर डोनेट करना चाहती है। तो डॉक्टर्स बहुत देर के बाद में माने, लेकिन सर्जरी 12 घंटे चलने के बाद सक्सेसफुल हुई। आपको बता दें कि शिव की उम्र जो है यहाँ पर उनतीस साल है और वो बिहार का रहने वाला है और पार्वती की उम्र 21 साल है। और सबसे पहले आपको ये बता दें कि किस बीमारी से ग्रस्त था शिव। शिव को जो है वो लीवर सिरोसिस था, जिसकी वजह से उसे नई जिंदगी उसकी बीवी ने दी है। हालांकि सच्चे प्यार की कहानी बहुत कम मिलती है, लेकिन ये सच्चे प्यार की कहानी बिहार से है, जहां पर एक पत्नी ने अपने पति की जान बचाई है और बहुत इंसिस्ट करना पड़ा डॉक्टर्स को कि ये मेरा पति है और जब मैंने शादी की थी तो सात फेरे लिए थे कि मैं अपने पति का हर एक मोड़ पर साथ दूंगी, तो आज मेरे हस्बैंड को लीवर सिरोसिस है तो मैं यहाँ पर उसका साथ क्यों नहीं दे सकती। डॉक्टर्स ने बहुत समझाया कि तुम्हारे पति का ब्लड ग्रुप बी है और तुम्हारा ए है, तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन पार्वती जो है वो डटी रही और उसने कहा कि कोई बात नहीं, आप एक बार एक एक्सपेरिमेंट करके तो देखें। डॉक्टर्स को पार्वती पर यकीन हुआ और उन्होंने बिल्कुल ऐसा ही किया। और जहां पर आपको ये बता दें कि ट्रांसप्लांट सर्जरी 12 घंटे चली, जहां पर उसने अपने पति को लीवर डोनेट किया है और 12 घंटे बिल्कुल ये चैलेंजिंग था डॉक्टर्स के लिए। डॉक्टर्स की एक बड़ी टीम की तैनाती की गई थी और डॉक्टर्स का ये कहना था कि जब तक सर्जरी ना हो जाए, शिव को होश ना आ जाए, हम बिल्कुल पार्वती से ये नहीं कह सकते थे कि तुम्हारा हस्बैंड ठीक है। ये बहुत चैलेंजिंग था क्योंकि जहां तक शिव की बात करते हैं उसका ब्लड ग्रुप बी है और पार्वती की बात करते हैं उसकी उम्र 21 साल है और उसका ब्लड ग्रुप ए है। और जहां तक बात करते हैं कि उसने अब लीवर तो उसे डोनेट किया है, लेकिन डॉक्टर्स का कहना है कि अब दोनों खतरे से बाहर है। ये दोनों बिहार के रहने वाले हैं। बिहार के हॉस्पिटल्स में चेक करवाने के बाद थकी हारी पार्वती जो है वो श्री श्री गंगाराम हॉस्पिटल पहुंचती है और वहां पर डॉक्टर से मिलती है। डॉक्टर उसकी प्रॉब्लम्स को सुनते हैं और कहते हैं कि कोई बात नहीं। पार्वती उन्हें बताती है कि मेरे दो बच्चे हैं और एक शिव की बूढ़ी माँ है जिसकी जिम्मेदारी शिव पर है और शिव अकेला ही कमाने वाला है। अगर शिव नहीं होगा तो मेरे पास कोई काम नहीं है करने के लिए। क्योंकि वो डॉक्टर्स को बताती है कि आज से छह महीने पहले शिव मुझे बेड पर ऐसी हालत में मिले थे, मैं आपको बता नहीं सकती। मैंने बिहार में सब हॉस्पिटल्स में इनका इलाज करवाया, लेकिन लगातार इनका रंग पीला पड़ना शुरू हुआ है और इनका खून जो है वो अंदर से सूख रहा है। फिर मुझे किसी ने कहा कि इन्हें दिल्ली ले जाओ और मैं यहाँ तक पहुंची। दिल्ली के हॉस्पिटल का नाम बता दे, श्री गंगा राम हॉस्पिटल पहुंची और उसने कहा कि मुझे यहाँ पर बड़ी उम्मीदें हैं, मैं बिहार से अपनी उम्मीदें लेकर यहाँ तक आई हूँ। वहीं आपको बता दें कि डॉक्टर्स जो हैं उन्होंने क्या कहा वो भी आपको बताते हैं। मेहता डॉक्टर हैं, वो कहते हैं कि ब्लड एंटीबॉडी लेवल जो है और वो ग्रुप बी था और उन्हें जो है वो बी चाहिए था। हमने इनके रिश्तेदारों को बुलाया तो किसी से भी इनका ब्लड ग्रुप मैच नहीं किया। फिर हमने देखा कि इन्हें ब्लड नहीं मिल पा रहा, अरेंज नहीं हो पा रहा, लेकिन हमें पार्वती ने कहा कि मेरे हस्बैंड है और मेरी जिम्मेदारी बनती है। तो हमने एक प्री एक्सपेरिमेंट किया, हम इन्हें जो है एक छोटा सा ऑपरेट करने की हमने कोशिश की, लेकिन हमने देखा कि जो पार्वती का ब्लड था वो शिव के ब्लड में जो है वो समा रहा था और सारी चीजें सही हो रही थी। बारह घंटे तक चली सर्जरी के बाद आज आपको बता दें कि पंद्रह दिन तक जो है उन्हें हॉस्पिटल में रखा गया और बारह घंटे ये सर्जरी चली थी। बहुत रिस्क था, पंद्रह दिन तक भी शायद ये खबर आती कि शिव जो है वो नहीं है, लेकिन पार्वती की अगर हिम्मत देखी तो डॉक्टर्स भी हैरान रह गए। और डॉक्टर्स का ये कहना है कि श्री गंगाराम हॉस्पिटल में जो है ये ट्रांसप्लांट किया गया। इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि इक्कीस डॉक्टर्स की टीम जो है वो सर्जरी करने के लिए गई थी, ऑपरेशन थिएटर में थी। आज डॉक्टर्स जो है वो तो भगवान का रूप रोल प्ले कर ही रहे हैं पार्वती के लिए, लेकिन डॉक्टर्स कहते हैं कि पार्वती की हिम्मत के आगे हमारा रोल कोई भी मायने नहीं रखता, पार्वती से हमें हिम्मत आई है। और महाशिवरात्रि का ऐसा पर्व चल रहा है और जहां पर बात करते हैं शिव और पार्वती की विवाह की, और उसी के बीच शिव और पार्वती की खबर आई है कि एक ऐसी पत्नी जिसने अपने पति को मौत के मुंह से बाहर लाया और और कोई नहीं, वो पार्वती और शिव है। लोग इनकी कहानी को सुनकर और लोग इनकी इस खबर को सुनकर कह रहे हैं कि हमारे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, नाम भी ऐसा पार्वती और शिव, दिन भी ऐसा पार्वती और शिव, फिर क्यों उनका हस्बैंड जो है वो मौत से बाहर क्यों ना?